चौबे नाशनल पार्क बोच्सवाना के सबसे प्रसिद और विविद वन्य जीवा भ्यारण्यों में से एक है। ये अधेश के उत्तरी भाग में कसाने शहर के पास थित हैं 1967 में स्थापित, चौबे नाशनल पार्क लगभग 11,700 वर्ग किलोमीटर, 4,517 वर्ग मिल केक शेत्र को कवर करता है और अपने असाधारन वन्य जीवन और प्राक्रितिक सुन्दर्दा के लिए जाना जाता है। यहां चौबे नाशनल पार्क के कुछ प्रमुख विशेश ताएं और मुख्य विशेश ताएं दी गई हैं प्रजोर्वान्य, जीवन चौबे अपने बड़े हातियों के जुन्द के लिए प्रसिद्ध है, जिसे अकसर अफ्रिका में हातियों के सबसे बड़े समूहों मे से एक माना जाता है यह पार्क शियर, तेंद्वी, जीता, दर्याई घोड़े, मगर्म अच्छ, भिस, जिराप्ष, जिबरा और म्लिक की कई प्रजातियों सहित विभिन प्रकार के अने जानवरों का भी घर है चौबे नदी, चौबे नदी पार्क के उत्तरे सीमा के साथ बहती है और पार्क के वन्य जीवन के लिए एक महत्वकून जल्सरोत है चौबे नदी के, किनारे नाव सफारी पीनी और ठंड़ के लिए आने वाले जानवरों के साथ साथ मचली इगल सहित विभिन प्रकार की पक्षी प्रजातियों को देखने का एक उत्कृष्ट अवसर प्रदान करती है गेम ड्राइव चौब असाधारन गेम देखने के अवसर प्रदान करता है और आगंतुप गेम ड्राइव पर पार्क का पता लगा सकते हैं या तो खुले चार एक्स चार बाहनों में या निर्देशित पैदल सभारी पर पार्क के विभिन परिद्रिशियों में बाढ़ के मैदान, घास के मैदान और रूद लैंड शामिल हैं जो विभिन वन्यजीवों को देखने का अनुखव प्रदान करते हैं सावुती मार्ष, चौबे के दक्षिन पश्चमी भाग में सावुती मार्ष अपनी नाच के परिद्रिश और प्रचुलवन्य जीवन के लिए जाना जाता है शेर और लकडबग्गें जैसे शिकारियों को देखने के लिए ये एक उतक्रिष्ट चगेर है पक्षी देखना, चौबे नाचनल पार्क पक्षी प्रेमियों के लिए स्वर्ख है पार्क में 450 से अधिक पक्षी प्रजातियां दर्च है ये इसे पक्षियों को देखने के लिए एक शीर्ष गंतव्य बनाता है खास कर गिले मौसम के दोरान जब प्रवासी पक्षी आते हैं आवास, पार्क आवास विकल्पों की एक शिंखला प्रदान करता है जिसमें लग्चरी लॉज और टेंटर कैम्प से लेकर अधिक की फायती कैम्पिंग सुविधाये शामिल है जो विभिन प्राथमिक ताओं और बजट को पूरा करती है संड्रक्षन, चौबे नाशनल पार्क संड्रक्षन प्रयासों के लिए समर्पित है और ये दुनिया के सबसे बड़े संड्रक्षन क्षेत्रों में से एक बड़े कवांगोजाम बेजी चौबे नाशनल पार्क का दौरा करते समय अपनी यात्रा की योजना पहले से बनाने की सलाह दी जाती है खास कर चरम परिटन सीजन के दौरान जो आमतर पर शुष्क सर्गियों की महीनों मैसे अक्टुबर तक में होता है जब जानवर जल्स रोतों के आसपास एकठा होते हैं इसके अत्रित, सुरक्षित और सम्मान जनक वन नजीव देखने का अनुभर सुनिश्चित करने के लिए पार्क नेमो और दिशा निर्देशों का पालन करना सुनिश्चित करें